सर्वा मंगल मंगल्य शिवे सर्वार्थ साथी के शरन्य त्रियंब के गोरी नारायनी नमोस्तुते क्या था-पाल क्या रिवे जाँ अबर्वा मंगल्य तो एला कि सर्वा जा ओड़ी नमोस्तुते हाई दून वादियों से आ रही है आयलों की चंचंचंच इन हवाओं में इबत रही है चूरियों की सरगंच दून वादियों से आ रही है आयलों की चंचंच इन हवाओं में इबत रही है चूरियों की सरगंच एक चहरा जो खाबों खयालों में आए आते जाते दिल को दिवाना बनाए कोरे कोरे का घजब लिखना सिखाए धीरे धीरे मुझको वो शायर बनाए हो लालालालाला.. लालाला… वो तो सुभा की पहली किरन है वो आब शारों में खिलता कवल वो तो सुभा की पहली किरन है वो आब शारों में खिलता कवल उसके लिए मैं गाता रहूँगा वो है मेरी जिन्दगी की घजल चोरी चोरी इन धड़कनों में समाए आते जाते दिल को दिवाना बनाए कोरे कोरे का घस्त लिखना सुखाए धीरे धीरे मुझको वो शायर बनाए हो आ, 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 आ वो तो सुरों की बहती हवा है वो मेरे गीतों की आवाज है वो तो सुरों की बहती हवा है वो मेरे गीतों की आवाज है मेरे लबों पे उसकी कहानी वो तो मुहबत भरा साज है वो तो मुझे को चाहत का राग सुनाए आते जाते दिल को दिवाना बनाए कोरे कोरे कागस पे लिखना सिखाए दिरे दिरे मुझे को वो शालर बनाए हो और बनाए हो तुझे मालूम है लाखन, आज हमें ऐसास हुआ के हमारी आवाज में जादू है यार, क्या बात करते हैं चाचू, ओ सही बात कर रहा हूं लाखन, ओ यार आज तो हमारी आवाज सुनके उठ तक मचल उठे थे, हवाएं सर सर करके नाशनी लगी और यही नहीं लोग उठकर मस्ती में जूम उठे थे यार यह तो क्या बावरो जैसे बाते कर रहा अरजुन अरे भावी आप महां होती ना आप भी नाज उठती तो क्या कह रहा है मारी तो कुछ समझ में नहीं आ रहा सच भावी अरे हो अब तो जनाब की नौकरी है और कल को इसका ब्या भी करना है आपको हमारे ब्या की चिंता करने के कोई जुरूत नहीं ब्या तो हमने कर लिया है हमको बता बगेर ब्यागर लिया है किससे अपनी आवास से अपने गीतों से अपनी गिटार से अरे ये पागल हो गएा ये पागल अरे यो भागो इसे किसी ओजा के पास लेके जा और इसका पागल्पन बताके इसका एलाज करवा कोई बात कोई बात नहीं भाईया आज तो मजाक उड़ालो अगर एक दिन इसी पागल ने सारे जमाने को पागलना कर दिखाया न तो हमारा नाम भी अर्जुन सिंग नहीं अरे नहीं अर्जुन नहीं मेरे बेटे अब भागो तुम इसे समझाओ न मैं इसका मजाक नहीं उड़ा रहा हूँ इसको समझा रहा हूँ कि ऐसे सपने बद देखे जो अकसर तूट जाते और जब तूटते हैं तो बहुत तकलीफ होती है और मैं तेरी तकलीफ बरदाश नहीं कर सकता हूँ बेटे भाभी आप सुनेगी न अरजुन चल मैं तेरा गाना सुनूंगी लाकर जा किठार लेकर रामरा मरजुन भाईया रंजीट बोल मैनेजर सामने का है कुछ टूरिस्ट आने वाले हैं तुम्हें बस लेके एरपोट जाना है अच्छा है सकरो तुम चलो हम गाड़ी लेके सिधा एरपोट पहुंचते हैं ठीक है भाभी अंदर से हमारा कोट और पगड़ी ला दीजिए लो और करो लाड़ अपना कोट और पगड़ी भी लाड़ साब खुद नहीं लेके आ सकते हैं दुशन दुश्चा हैंना प्लिदि लेख जब रहा है थो धाल्यवाली पहले और वीज सब्यादा करें पपू जल्दी चा चड़ा दे मेरा सिंगर आगया है ओ चाय तो हम पिएंगे चाचा पर हमारी कुछ चिठी विटी आई के नहीं दाकिया तो आया था ना चाचा ओ डाकिया तो आया था पर तू चिंता मत कर यह जो वाई गुरु है न ओ ऐसा डाकिया पेजेगा जो तेरे को हम लोगों से दूर सिद्धा काम्याभी के राष्टे पे ले जाएगा ओ चाल पीछा वो तो ठीक है चाचा पर कब ओ शायद आज यह आप तो रोज हमें दिलासा देते हो चाचा पेचैनी इतनी बढ़ गई है ना चाचा कि हमसे और इंतजार नहीं होता इस नौक क्यों बव सारो भालो और शुक्रिया और भालू नुगोली मार पुतर इक गाल दस आज कोई गीत नहीं त्यार किता है सोचा ना चाचा ऐसा गीत सोचा ऐसा गीत सोचा चाचा अगर आपको सुनाया तो आपकी तो ओए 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 मेरी की हो एओ मैं क्या तोड़ी निंदर उ लाला ला लाला ला वू तुम से अच्छा कोन है हे तुम से अच्छा कोन है ओ बंद करे ने हो पास आ गई ओ लट्टू जल्दी चा रखने ओ पैसिंजर आ लो चाचा आपके गाने के चक्कर में मैं तो गया आज और चिंता मत करना और वाई गुरु पला करेगा किते होटल दी बस तो कंटे हो गए यार और मोटो पाजी और इससे अच्छा तो पंजाब चलते यार अरे पंजाब की क्या खास बात है यार पंजाब में इतने ट्रॉक के कम से कम एक तो हमें होटल पहुचाई देता यार और दिमाग खराब कर दिया यार गर्मी ने तेरा क्या सभी का दिमाग खराब है लगता है आगी माँ यही पस अरो ड्राइव यह कोई भक्ति आने का दो गंटे हो गया यहां बैटे-बैटे खोबडी करम हो गई इस तरह सुलू करते हैं तुम होटल वाले हम तूरिस्तों के साथ पहली बात तमीज से पेश आई हैं दूसरी बात यह बस आपके बाप की नहीं है ड्राइवर होके बाप तक जाता हां जानता है मेरा गुस्ता क्या करोगे खीच का थपल मारूंगा मारता है यह मारता है यह बस ने बाप की ने तेरी मा की यह बस है गीता ट्रावल के स्टाफ के लिए जिसकी लीडर है मिस नैना समझा मेरे नैनसोक तेरा नाम नैना है मेरा नाम है नैना है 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 फिसने मुझा मारा है जिस तरह तुमने मेरे दोस्त को मारा है, उसी तरह मैं भी तुम्हें मार सकती हूँ, लेकिन मैं छोटे लगो के मुह नहीं लगती, छोटा किसे कह रहे ही हैं, हम ठाकुर है, ठाकुर अर्जुन सिंग, माना हमसे गलती होगे, पर इसमें छोटा कहने की क्या जरू होता है, बत किसे पंगा लेना ठीक नहीं, अगर यह सब को छोटके चला गया, तो हॉलिडिय है एरपोर्ट होगा, बाई साब, शीज नाट सीरियस, इसके दिमान में जारा गर्मी चल गई है, आप अपने कॉक्पिट में बैठी है, कप्तान साहाब, चलो, बसमें बैठो, चलो, बसमें प्रेंज, आम वेरी सॉरी, बसमें, इडियान, ऐसे ब्रेक मारते हैं, मैडम जी, यह जैसल मेर है, आगे उठा गया था, एक्सिरेंट हो जाता तो पब्लिक ने इतना मारना था के, अंग्रेजी में गालियां देना भूल जाती हैं आप, पर गाड़ी आराम से भी चलाई ज सकती है, यह कोई तरीका है, देखे मैडम, आप मुझे तरीका मत समझाई, अगर आपने मेरी कंप्लेंट ही करनी है न, तो छोटी सी क्यों, 10-12 एक साथ कीजिए, मैं लेट आया, मैंने आपके साथ बत्तमीजी की, मैंने रफ ड्राइविंग भी की, और मैं आपको मौत का जैसे अब बस में नहीं, एक पालकी में जा रही है, और आपको इस शहर की हार इमारत, हर पत्थर की कहानी, एक गाइड बन कर बताओ, अरे तो भई यह बताओ न, कहे तो हमारी कोई गलती नहीं है, वक्स से पहले एरपोर्ट पहुच गए थे, और बस इतने अराम से जैसल मेर सब्सक्राइब के जिसमें के दो तीन हिस्सें वो छोल के सब चटक रहे हैं, जाता हूं, दो तीन पैग लगाऊंगा, और बाय मॉंटो, सी यू, हां, गुट नाइट, बाय, गुट नाइट, देखना ऐसा करा हूंगा, किसी को सोने निदूँगा, थैंक यू वेरी माच, तुम बहुत अच्छे गाइड हो, जी, इसमें थैंक यू की क्या बात है, और वैसे भी मुझे बहुत गर्भ मैसूस होता है, अपना होम्टाउन दिखाने में, थैंक बुद्त शेयर केवता है, थीक से, थीक से भाया, जब ठीक ठाक, पिसमेराने, कुछ नाइटी, तो सुनाओ, तहरे को, लाद थारे को खुश कर दूँदूँदूदूदू निदूदूदूदूदूदूदूदूदूदूदू ला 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 ये ऑव वा बैवा क्या बात है और जुन्सिंग वह बड़े कमाल का गाता यार तू तो तो मज़ा गए है यार कसम से बजाता भी अच्छा है अच्छा बजानता है ना हाँ बहुत अच्छा लेकि तुमने गाना क्यों बन कर दिया इतना अच्छा गा रहे थे तुम जी हम तो सिर्क गुन-गुना रहे थे और अर्जुन सुना दो यार गाना अर्जे गाना तुम से अच्छा कौन है कोई रुत हो कोई मासम तुम से अच्छा कौन है चांद तारे फूल शबनम तुम से अच्छा कौन है प्याना जी रेगिस्तान की चांदनी रात की बात ही कुछ और है आज आप देखेंगी तो आपको मज़ा आ जाएगा प्यार से मुखडे को आके चूमती है चांदनी सारी दुनिया में है बिखरी बस तुम्हारी रोशनी ऐसा कोई भी नहीं हो मेरी नजर में हसी मेरा दिल कहता है जानम तुमसे अच्छा कौन है मेरा दिल कहता है जानम तुमसे अच्छा कौन है तुमसे अच्छा कौन है जो खुले जुल्फे तुम्हारी दिन में काली रात हो तुम जरा आचल उड़ा दो धूप में बरसात हो सागर की प्यासी लहर हो जुमें तुम्हें देख कर सारी दुनिया सार आलम तुम से अच्छा कौन है सारी दुनिया, सारा आलम, तुमसे अच्छा कौन है कोई रुत हो, कोई मासम, तुमसे अच्छा कौन है चांद तारे खूल शबनम, तुमसे अच्छा कौन है हो, तुमसे अच्छा कौन है भाभी अच्छा कौन है? बहूं से हुआ कौन है? कर演े है लिए नेना जी, यह हमारा भाभ आ नमस्ते, यह अक्छा कौन है? भावी अर्जुन भावी देखो तुसरी को ना है ये है नैना जी नमस्ते ये हमारी भावी तो ये है नैना जी जी हां नैना जी बताइए न हमारी भावी को हमने आपको गाना सुनाया आपको कैसा लगा सच में भावी अर्जुन बहुत अच्छा गाता है इसकी आवाज दिल में करवाता रहेगा या इनकी कुछ खात्रदारी भी करेगा हां मम्मी यह अंटी बहुत अच्छी है इनके लिए चाय लाईए तो स्वीट मैं भी चाय लेकर आगा हाँ वही कुछ चाय वाई लेकर आऊ नाजी आप लोग यहां कब तक हैं बस हमें कली वापस जा रहे हैं आते हो तुम्हें तु मुंबई आकर वाकी में ट्राय करना चाहिए मुझे पूरा यकीन है कि तुम इतने मशूर हो जाओगे कि लोग तुम्हारे आगे पीछे न्यूस्पेपस में तुम पोस्सेस पे तुम टीवी पर तुम हाँ जगा बस तुम ही तुम होगे सच जूट बोलकर तुम्हें जूटे सपने दिखाकर मुझे तो कोई फायदा नहीं होगा ना हाँ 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 चलिए प्लीज मैं अभी आती हूं मेरी बात याद रखना भूलना मत ओके और प्लीज गाना गाना मत छोड़ना यह मेरा कार है जरूर मुंबई आना और मुझे मिलना ओके बाई आप जैसा आप जैसा यार मुझे चाहिए आपकी मुहबत और प्यार मुझे चाहिए जैड की तराने दिल यूगी बेगे लाओ आपके लिए ही सारी जिल्दिगी मैं गाओ आपका मैं आपका जितारा वह बही है आपके यूग्राइखच स्थाश कि जीना आपका भाई-ब्यद भावी भावी भावा अर्जुन कि चाहिए व्यो बात है चला क्यों रहाए बही भावी आज हम ने एक सपना देखा बुरी बात सुन तुलो वो क्या कह रहा है क्या सपना देखा अर्चुन भाबी हमने देखा कि हम एक बहुत बड़े स्टार सिंगर बन गए है भायानक सपना भाया लोग हमारा गाना सुनकर जोरदार तालियां और सीटियां बजा रहे थे अच्छा अच्छा क्या है यह सपने वह अपने देखने बंद कर और जा जाकर सोजा भाया हम मुंबई जाएंगे भाया हमें एक बहुत बड़ा सिंगर बनना है क्यूं कोई चिथृ आगे के मुंबई से किसी मुझिक कंपनी की हमें पता है तुने एकिबाल चाचा की दढाबे का पताधे रख किया iç कि भबै हमें बुला रहा है भाबी हम जाएंगे बीज खबर दोबइर हम लिया तो जा जा कर सोजा जा सूच ला टालनू तलका वड़का मार यार साथ शिर्याकाल लग बाल चाचा लग अपले ओ मेरे अर्जुन सियां मैरे गीत कार मेरे संगीत कारा हाम अचाप और अच्छा सा के सुना दे मन्नू घ्रवाज़ मैं अधिर मिल यह यह का cuc L भाईया, हमने फैसला कर लिया है, हमने ये फैसला किया है, कि हम आपको दुखी नहीं करेंगे, हम आपसे दूर भी नहीं जाएंगे, बस इसके लिए हमें अपने सपनों को भुलाना होगा, और जब सपने ही नहीं रहेंगे, तो इसका क्या काम, क्योंकि ये रहेगा न, तो हमें अमारे सपनों की याद दिलाता रहेगा, तू कर न होता फैसला करने वाला, इस घर का बड़ा मैं हूँ, और मैं ही रहूँगा, और इस घर में फैसले हमेशा मेरे ही चलेंगे, और मैंने फैसला कर लिया है, कि तुम मंबई जाएगा, जरूर जाएगा, और एक दिन इतना बड़ा गायक बनेगा, कि इस देश का हर इनसान, बच्चा-बच्चा हमें देखकर ये कहेगा, कि ये देखो, ये है उस बुलंद आवाज, और महान गायक अर्जुन सिंग के भ बहुत कामयाओध मेरी जाएगा, विभाए ये देखकर कामयाओध ये, धा कामयाओध मेरी परेना था, आई बाबा आई आ रही हूँ ए अंदर कहां आ गए जी बहुत देर से बाहर खड़े हम घंटी ढून रहे थे फिर जाकर किसी ने बताया कि रस्षी खेशने पर मंदिर का दर्वाजा खुलता है भाई साप आप कलर जगे पर आंगे हैं ये मंदिर नहीं मेरा घर है दुक दुक दिकशित का घर फिर तो नेना दिकशित भी यही रहती होगी में Indonesia लिखत नहीं है कई ए नहीं हो तुम मैं नेना की मा हूँ मा? प्रणाम मा जी आशिर्वाद अरे वे ये क्या कर रहे हो तुम? उठो, कौन है तुम? जी हमारा नाम अर्जून सिग्ग सामान उठाओ जी हम जैसल मेर से मैंने कहा ना सामान उठाओ जी हमें तो नेना जी ने पता दिया था और कहा था जैसलमेर से जब भी तुम जैसलमेर से आये या अजमेर से बाहर जाते हो या पुलीस को बलाओं ना जाने कहां से चले आते हैं मूठा कर मूठा कर अंदर नहीं आये जी हम तो जैसलमेर से मुंबई चले आये अब क्या करोंगे अर्जुन सिंग कहां जाओगे इतने बड़े शहर में तो सिर्फ नेना जी जानती है तुम्हें खेर देखा जाएगा अरे नेना ये अर्जुन तो नहीं अरे हां अर्जुन नेना जी अरे अर्जुन तो कब आए बस अभी कुछ घंटे पहले नमस्कार वंट भाईया नमस्ते यहां क कैसे जिन ने ने कहा हम मुंबई आकर ट्राय करना चे इसंगर बनने के लिए तो आ गए हम बहुत अच्छा किया चलो अब घर चलो घर तो हमों जी और मां जी ने भी जम कर सवागत किया हमारा तो तुम रहेंगे कहां तो नैना जी हमारे पैदा होते हमारे म उपर वाले ने हमें माबाप से भी बढ़कर भाईया भावी का साय दे दिया और जब वो हमें यहां इतनी दूर तक ले आया है तो उसने मारी च्छतका भी तो बंदोबस्त कर रखा होगा ना अरे वहाँ क्या बात गही है दोस्त तेरे लिए उपर वाले ने च्छतका बंदो सकता है और मुश्कलों के वक्त दोस्त ही दोस्त के काम आ सकता है कि आये यह मेरा घर मेरा नहीं हमारा हमारा कहीं भी जूते उतारिए कहीं भी सूटकेस रखिए और फैल जाए अच्छा है मॉंटो भाईया बहुत अच्छा है भाई तुम्हारे जैसलमेर की तरह बढ़ा त हम आपके बहुत ऐसान मंद हैं मॉंटो भाईया आपने हमें सर्च चुपाने के लिए छट दी सहारा दिया पर हम आप पर बोज बिल्कुल नहीं बनेंगे आप बोज यार दोस्त दोस्त पर कभी बोज होता है तू सिंगर बनने चाहता है न है चल मैं बनाता हूं तुझे सिंगर आजा हुआ है यह बार वाले इतनी आसानी से किसी को गाने का मौका नहीं देता है में आसा मोका चाहिए भी नहीं मॉंडवाया तुने चलना घरी टेबल पर जोडिये वह जोडिये आमें पर आपके सब्सक्राइब करने सुआब जाके सब्सक्राइब इब इबनेंग दिंग्डॉंग जी कर दो टोट विए कि में आपर आपकर यह अगत में की तश्वीर देखी अखवार मैं क्या लग रहे था अब अरे हमारी तस्वीर नहीं चपेगी तो किसी और की छपेगी हम कलकर हिट मेजिक डिरेक्टर है दिंग डांग डिंग डांग इन दॉप अर्चुर बहुत बड़ी हा गाता है अच्छा गाता है सुना दे महावल भी है और साज्य समान भी ए जल सुना दे अंडिक नहीं तो बह मेर नहीं चलेगा तो मॉन्टो भहिया आप ही बताओ यहां क्या चलेगा अरे इतनी पिला इतनी पिला साकी के महग जाओ मैं यह तो मुम्किन नहीं के भैग जाओ मैं सुना दे चा जा जा साला फसा मैं कदे की गली में जाना छोड़ दिया जब से देखा उसे शीशे का जाम तोड़ दिया जो जाम से पीता हूँ उतर जाती है जो जाम से पीता हूँ उतर जाती है जो आख से पीता हूँ तो जड़ जाती है जो आख से बिदा हूँ तो जड़ जाती है मस्ता न यार तौबा हस्ती बहार तौबा वो चुपके बार तौबा नजरों की मार तौबा चाहे खुमार तौबा आए करार तौबा दिल जाए हार तौबा हो जाए प्यार तौबा ना पूछ यार महाबत का नजाग है जाहर कोई दिन रात ख़यालों में बसा रहता है बड़ी हसीन इसमे शाम जहर होती है ना दर्दो गम की ना दुनिया की खबर होती है ये बे खुदी तो जिन्द की महकाती है महकाती है महकाती है जो आख से पीता हूँ तो चड़ जाती है जो आख से पीता हूँ तो चड़ जाती है जुल्फों की बदलियों में रातों में है नशा महबूब की अदा में बातों में है नशा दिलदार की शराबी आखों में है नशा होटों की सुर्खियों में सांसों में है नशा गुलाबी नर्म से होटों को चुम के देखो किसी की मदभर बाहों में जुम के देखो दिवान ब्यार का वैसा सुरूर चाएगा तुझे जमी पे भी जन्नत का मज़ा आएगा ये मैं कशितो आशक सिकलाती है जो आख से पीता हूँ तो चड़ जाती है जो आख से पीता हूँ तो चड़ जाती है जो आग से पीता हूं तो चड़ जाती है एक ठाकुर को पकड़ लिया ठाकुर कौन ठाकुर हम है ना ठाकुर जैसल मेर के ठाकुर अर्जुन सिंग इंस्पेक्टर साहब ठाकुर और पुलिस टेशन में बेर जो इंस्पेक्टर साहब अगर ये ख़बर जैसल मेर पहुंच गई तो भाईया भाबी की तो नाख ही कट जाएगी हम तो आये थे कहां पहुंचने और इस मॉंटो ने हमें कहां पहुंचा दिया इंस्पेक्टर साहब क्या बात कर रहा है यार मैं तुझे इसलिए थोड़ी ले गया था कि चौप शर्म नहीं आए तुझे मूँ मत खुलना अपना मूँ तो डालेंगे तेरा हम आग लगी हुई है हमारे अंदर अरे हम सरसवती के बुजारी कहां गाना गाने आये थे और कहां ले गया तुझे आ या वो हमें कभी घर में घूसने तक नहीं देंगे हम लावारास हो जाएंगे इस्पक्र साथ 1995 तुम लावारिस नहीं अर्जुन यह ने मुझे सब कुछ पता दिया ईको को कि तुम्हारे अंदर जो सेंगर बनने की चिंगारी इटारी तक से शोला बना दिया नैना ने ही तुम्हें और तुम्हारे सपनों को यहां मुंबई आने का रास्ता दिखा दिया इंस्पेक्टर साहब मैं प्रोफेसर हूं लॉग कॉलेज में और मैं इनकी जमानत देने आए हूँ नहीं मैडम इसकी कोई जरूरत नहीं वैसे भी आर्जुन सिंग के भोले पनौव प्रयाश्चित के सामने किसी जमानत की जरूरत नहीं है हम पुलीस वालों को खरे खोटे की अच्छी पैचान है आप इने ले जा सकती है थैंक यू इंस्पेक्टर नमस्ते चलो ओ मॉन्टो जी तुम भी जाओ लेकिन सुन फिर कभी ऐसे भोले इंसान को ऐसी जगह नहीं ले जाना अच्छा तो यही है वो जैसन मेर का गवया जिसका गाना सुननी के लिए पुलीस वाले से पुलीस स्टेशन ले गये थे अनु सारी अभी देखना यह दिदी को कैसे मुलाएगा नेना जी नमस्कार नेना जी नमस्ते अर्जुन तुक तुक से तुम मिल चुके हो ना और यह मेरी दूसरी बेटी अनु नमस्कार अनु जी नमस्कार आज से ही यही रहेगा हमारे साथ हमारे साथ मगरी सोईगा कहा उपर नैना की कमरे में क्या नैना की कमरे में ये जैसल मेर और नेना अब pe हम तयार है नेना जी एरे आप और अब्द्थयिक्ट न्यों ay मैं अभी जाके तयार हो क्या आती हूँ आपकी आखों में आसू आप रो रही है ना जी मैं रो नहीं रही मैं कांधा काट रही हूँ कंधा अरी बाबा प्यास मैं प्यास काट रही हूँ आपकी आखों में आसू अच्छे नहीं लगते ना जी चलिए आप जाकर तयार हो जाए और वैसे भी इस म्यूजिक डायरेक्टर ने आज इतने दिनों के बाद तो अपॉइन्मेंट दिया है प्यास जो है हम काट लेंगे ठीक है तो मैं जाकर तयार होती हूं तुम ठीक से का अच्छे नहीं लगते लो आपको असली बात तो अमने बताई नहीं वो क्या है कि आज वो हमें एक म्यूजिक डारेक्टर से मिलवाने ले जा रही है देर हो रही थी तो हमने उन्हें तयार होने भिजवा दिया अंदर अन्नु जी आप कहां जा रही है अन्नु जी कॉलेज कपड़े तो पहन के जाए न अन्नु जी क्या मतलब आप जैसे अच्छी लड़की पर ये कपड़े अच्छे नहीं लगते ये जैसल में नहीं मुंबई है मुंबई अरे बला ऐसे कैसे हो सकता है वहां की लड़की शर्मीली और यहां की लड़की बेशरम मुंबई हो या लड़की तो लड़की होती है मि caucus माँली की सिर्फाम केकं है हेलो वाजी बोल रहा हूं मैं हरे सेट जी कहां थे आप इतने दिनों तक आप कहां खो गह थे हाँ देखिए मालिक की देया से ये पहला वॉर्ड तो मिल गया है अब आगे आगे देखिए होता है क्या ये जितने म्यूजिक डिरेक्टर तीसमार खाम बने फिर रहे है ना इन सब का जाग ना बिठा दिया तो कहना एक मिनिट आइए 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 आ डिया आइए आइए नेणाजी बाड़े जमाने बाद आपाई है मेublरी फिल्म हिट होने के बाद आप आई हैं हम या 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 बटिए आप आप कैसी है और आपकी ऐः त्रावल एजंसी कैसी है बलकुल ठीक चल रही है आप ने ईक बार मुझे बड आचा दे दें तो इसकी लाइफ बन जाएगी यही कहना चाहती है ना आप हम इसे चांस देंगे जरूर देंगे अरे भाई जिसके साथ आप जैसी हसी खुबसूरत और जवान नड़की हो उसे तो चांस मिलना ही चाहिए नेना जी यहाँ तो ऐसा है कि कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है है इस कुछ का मतलब समझ रही है ना आप हम इस कुछ के बदले में मालिक की दूआ से इसकी किस्मत बना देंगे नेना जी आप इधर आयं नेना जी यह हमारी किसमत जमकाएंगे जमकाए तेरे कुछ का मतलब हम समझते हैं समझते हैं ना ुआय औरे कोई है कोई है कोई नहीं है अरे मेरे बाप मुझे माफ करते मेरी भूल हो गई कर दियां गर版 मघर तुने राउन नेजी किससे मंघेगा मत्ахता है है अप्ते जी मी स्थ hooked माफ्य एपनी माँ से घखते पाबुजी हाखते है मांगता हो भूजी मेरी माजी मेरी बेहन जी मेरी बेटी जी मुझे मुझे माफ्टड़ोiri मैं मैं अपने कान पकड़कर आपके पाउं चुकर आपसे माफ़ी मंगता हूं इतना बड़ा मिजूर्ट डिरेक्टरू मैं बस नेना जी आप चलिए आप चलिए हम आते हैं सुनोई एक बात अपने दिमाग में उतार लेना सिंगर तो हम बनेंगे और इतने उंचे सिंगर बनेंगे जहां तुझ जैसे घटिया और छोटे लोग ना पहुंच पाएं और आएंदा नहीं करूंगा कि जलिए ना जी अर्जन इतना गुसा होने की क्या ज़रूरत थी अरे खुदे तो भौकते गहाना हिए ना ओव ना जी यह भौकने वाला कुट्था नहीं था ये काटने वाला कुट्था था वगर एक बात ऐ होगे ना जी आज के बाद ना ही आप किसी से हमारे ले जो भी करना है न हम खुद कर लेंगे आप घर चलिए पहले मुश्कर आओ नेना जी आप घर चलिए चलो ओils है एक यह एक यह यह डिफिनेटली डिफिनेटली यह वर्क यह थान ओके भाई हो गुर्मादी अली साप अगर हमें आपके प्रोग्राम में गाने का मौखा मिल जाए तो हम तो सारी दुनिया को सर मिलेगा भाई तुम्हें मौकाज जरूर मिलेगा सच सर यस दश्रा अर्जुन सेंग तो मंदर अप्लिकेशन फॉर्म फिल अप करो और अपनी आवाज में रिकॉड़ेट एक आडियो केसेट अंदर रिसेप्शन में ड्रॉप कर देना एंड बिलीव मी तुम्हारा नमबर आ आएंगे ओके इसलिए हमें जो कंपनी के रूल्स और रेगुलेशन से उन्हें सक्त रखना पड़ता है तुम फॉर्मर दो नहीं सर हम यहां लाइन में लगने नहीं आए हाफरीन थेखो अरजुन अगर तुम्हें बात है और तुम सची लगन और मैनत से काम करोगे काम्याभी तुम्हें मिलेगी अल्दे बेस्ट कि अरे वार्जुन को नहीं बताया कि हार बीस किनने के बाद में उसे कॉफ करें हाँ हाँ आण शैद भूल गया हृँ तब फिर सो गया चाहिए देख कम ओ भी पुरू सो बेदा बाद ऊप तु बेद गॉट नाइट गॉटनाइट और रूंट रूफ ज़या Manu अनु आप दू गॉटनाइट नाइट ऑ तु क्या कर रहे है चाहिए देख कि या कर रहे हॉफ क्या बात है अर्जुन तुम वहां से आकर यहां खड़े हो गए क्या हुआ कुछ नहीं नैना जी भाईया भावी और लाखन की बहुत याद आ रही है यादों को जैसलमेर में ही रहने दो अर्जुन सपने पूरे करने हैं तो इन यादों को छोड़ना बढ़ेगा क्योंकि यादे अक्सर इनसान को पीचे घीचती है यानी कि वाफस बुलाती है नैना ठीक कोहती है अर्जुन बिल्कुल ठीक केती है यादे इंसान अर्जुन तुम मुझे देखो तुम्हारी भाबी और भाहिया नजर आएंगे और मा तुम्हें हूँ ही न अर्जुन मा पेटा अच्छा नैना जी हम चलते हैं शाम को देर से लोटेंगे अरे अर्जुन सुनो तो बोलिये चल्दी बोलिये नैना जी आज हमारी अपॉइंट्मेंट्स है बहुत ज्यादा और टाइम में बहुत कम अपॉइंट्मेंट्स जी पहले में मिलना है नदीम श्रवन से उसके नैना जी नाम मत लीजे उसका पहले गए थे तो उसने में पुलिस टेशन पहुचा दिया अब ना जाने कहां पहुचाएगा अर्जुन गल्ती तो हर इंसान से होती है ना और वो वैसे भी बहुत शर्मिंदा है और पर चाहा तो उसने तुम्हारा भला ही था उससे क्या प मॉंटो अरे यार इतने दिन में तुझे इसी शर्म से नहीं मिला कि मैं तुझे कहां पहुचाना चाहता था और कहां पहुचा दिया कोई बात नहीं मॉंटो भईया लेकिन अम मैं तेरी सारी तगलीफें दूरू कर दूँगा आज हम जिस म्यूसिक डिरेक्टर से मिलें आ कि चलो बैठते हैं कि मॉंटो भईया अरे यहां जिन्दगी तमाम हो जाती है तुम सुबह शाम में घबरा रहे सब्सक्राइब सब्सक्राइब बहुत बढ़ी चीज होती है अरे इतना अच्छा गाना बनाया विक्रम साब को बोलो कैसा चेक बेज़े जो बाउंस नहों सिद्धिकी साब सलाव अलेकुम वालेकुम सलाव मेरे नम हुंटो है ओ अच्छा ना मैंने आपके सेकेटरी को फोन किया था आपसे मिलने के लिए यह मेरा दोस्य अर्जुन न किरिबन चार वजी होंगी। jam ci मिलना चाहते वों इंतजार नहीं कर वाते और जो इंतिजार करवाते हμέं मिलना नहीं चाहते मीस इतना नहीं समझते क्यां आप सार्र यह मेरा बहुत Tech अच्छा आता है दोस्त ऋक्यरे और दुश्मन निभारे हो उसके साथ, क्यों गलत रास्ता दिखा रहे हो भाई, कहां से आयो बेटे, जैसल मेर, जैसल मेर, एक काम करें, ये पांच सो रुपये लो, अब भी के अब भी जैसल मेर की ट्रेन पकड़के ना दिन दिन ना हो जाओ, यहां बरबात हो जाओगे बे अडवांस समझ कर, और जिस दिन हम बड़े सिंगर बनेंगे, और आप हमसे गाना गवाएंगे ना, उस दिन हमारे गाने की जो भी कीमत होगी, उसमें से काट लेना, क्या सोच रहे अरजुन सिंग, चल जाए पी, हम कुछ नहीं सोच रहे मॉंटो भाईया, यह जो लोग हमें धितकार रहे न, सोचना तो इन्हें पड़ेगा एक दिन, देख लेना मॉंटो भाईया, एक दिन आएगा, जिस दिन रेडियो पर, टीवी पर, बैंड बाजों में हर जगा हमारी गाने बजेंगे, न जाके न रख दियाना मॉंटो भाईया, हमारा नाम भी अरजुन सिंग नहीं, क्यों नहीं, इंमते मर्दा तो मददे खुदा, इरादे हो मजबूत तो नाचते हैं भूत, ये तो लोग हैं प्यारे, चल चाकी, से मुच्छे क्यों Stanis से मुच्छा हैं प्यारे, प्यारे, जुच्छा हैं? है! या, जो पकाष्ण, पकाष्स, कि ऑफा감, जो पकाष्स, कि ऑफाँ, किस अचिछा जप दो का। आरह बेड़ो हैसित अपाइदें ऐब्या, है भोड़ी कम एपेडियरे भेड़ीorama, उसा टेमनने कि याहँ Tutक्षण, जुआ सुनू जुट सेटे हैाँ, मैं धुटारोजूंाइज यहुटारोजू हुटारोजू अगो गाए अगो! चराऊथ! प्रुवत की अगो नापो अगैंट! अगो फिर देग की उसकारव ईंग यद्ट को एग अग ! जोग्ए! औराम मारे घंँता हैं तूला है कोग घं कांजय हैं ज कांजैंफ आ आ हैं रा मारे ऊamiliarर चार की ब splits करे तो क्षर्डें आ एंथ, चार्राया खो के रहने जी एंग projects कि चले पाली के चम्टें। हथाट ख़बद स्टतikes कि别ता से Donkey कि पाली ज्नाटी एड़! और न वह प którą पर खे get the विफँयाँ है और एmm और एम और एम और उदो और अ और प्रु़ ऑर और कि अ एंवाब कि आंवात कि अ कि अ कि टाइम के हुआ कि साथ बजे मा कहां थी अब तक हम बताते हैं कहां थी माय अन्नू है न यह बहुत ही पागल अड़की यह यह हमारी काम्याभी के लिए सिद्धी विनायक मंदिर गई थी मननत मांगने सिद्धी विनायक मंदिर हमने तो कभी सपने में भी नहीं सोचा था कि इस बेगाने शहर में हमें अपनों से भी ज़्यादा अपना पन मिलेगा वरना कौन किसके लिए मननत मांगता है बता कर जाती तो शायद चिंता नहीं होती अच्छा हो एक तुम उसे वह मिले तेरे साथ इसके भी दर्शन अच्छे होएं होंगे एनिवे तुम दोनों बैठो मैं चाय बना कर लाती हूँ नेना यस ममा चाय का पानी रखो इन दोनों के लिए ओके Arjun भया मुझे माफ करतो अन्नु जी अन्नु जी नहीं सिर्फ अन्नु मैं मैं तुम से बहुत छोटी हो अरजुन भाया तुम तो बहुत बढ़े हो तुम तुम नहीं जो मामा से कहाना वो में सच करके दिखाऊंगी और एक नहीं पूरे ग्यारा मंगलवार में सिद्धी विनाय के मंदिर जाऊंगी तुम्हारे तुम्हारे काम्याभी के लिए प्रया अची भाया तुमने तो भाया को सजा दिया एकदम रॉक स्टार लग रहे नहीं नजाने वो दिन कब आएगा अरे आएगा भाई ज़रूर आएगा उनके सपने पूरे होंगे तभी तो तेरा सपना पूरा होगा क्या मतलब तेरा जूट तो चुहे की तरह छुप जाता है सच कोई चोट लगती है ए स्टूपिड साफ साफ बोल क्या कहना चाहती है तू अरे भाई अरजुन भाईया को तुमीने तो सपना दिखाया था उन्हें यकीन दिलाया था कि वो बहुत यच्छा गाना गाते हैं और अगर वो यहां आकर ट्राय करते हैं तो हो सकता है कि एक दिन वो बहुत बड़ी स्टार भी बन जाए यह तुम्हारा सपना था तुम्हारा यकीन था कि वो यहां आए और स्टार बन जाए और सब के दिलों पर चाह जाए ठीक है ठीक है अभी जा और जाके दाल चड़ा दीदी यह ट्रॉम्पेट बच नहीं रहा इसे ठीक कर दो ना तुक तुम भी हमेशा जब में इंपॉर्टन बात करती हूं ना तभी आती हो दीदी ने बोला ना एक बार दाल चड़ाने का जाओ जाके दाल चड़ाओ लो तु वो हर साज बजा लेता है अच्छा फिर तो उन्हें में असका मारना ही पड़ेगा अर्जुन मेरा ट्रॉम्पेट ज़रा ठीक कर दो यह बच नहीं रहा और मुझे बच नहीं रहा और पजाना भी सिखा दो ट्रंपेट पर यह इंहीं क्या तुमने नेना दीदी ने कहां कि अर्जुन को मस्का मारो तो फिर वो तुम्हारा ठीक भी करदेगा और तुम्हें बचाना भी चुछा देगा इसलिए मैंने तुम्हें मस्का मारा कैसा लगा मस्का है अरे अर्चुन अर्चुन मेरा ट्रंपेट चीक करो ना बस इतना सा मस्का इतने से मस्के में तो ना ही हम आपका ट्रंपेट ठीक करेंगे ना ही आपको बजाना चिखाएंगे और मस्का लाओ तो बात बने जाओ घर में जितना मस्का है सारा ले किया ठीक है मैं अभी लाती तुक्टुक के जरा सा मस्का लगाने पर आप इतना हसी अगर वो धेर सारा मस्का लगाएगी तो आप कितना हसेंगी ये क्या ने डीजी देर भी दाल लुटा जेना सुबारी डाल किल गई अंदर कैसे गुशाए आप बाहर निकली बाहर निकली अप अब क्या करते हो दक्या क्यों मार रहा हो एक बार अपने बड़े साहब से बोलो ना मिलवाव नहीं से डिरेक्टर साब बहुत गुसे मैं काया धक्य मार के बहार निकाल दो अर्य यह बहुत बढ़ा सिंगर है एक सब्सक्राइब करें लागर पीछे लाइन में खड़ो जाए लाहिए है वह तो बहुत बड़े सिंगर अब चलो पतली गली से निकोल चलो जल्दी करो चल यार कि और स्टुडियो में ले चलता हूं तुझे चल कर दो कर दो कर दो मैं इसका मजाक नहीं उड़ा रहा हूँ इसको समझा रहा हूँ कि ऐसे सपने बद देखे जो अकसर तूर जाते हैं और जब तूरते हैं तो बहुत तकलीफ होती है और मैं तेरी तकलीफ बरदाश्ट नहीं कर सकता हूँ बेटे अजुन लाखन अजुन मैं लाखन नहीं टुक टुक हूँ तुम्हारे भाईया भावी का फोन आया है यहां और भावी का फोन है प्रनाम भावी चीतरो अच्छा थीक है उसे पूछो कैसा है मुझे भी चाजु से बात करनी है मेरा भी साथ सिर्या काशा है देना अर्जुन यहां सब लोग तेरे को याद करते हैं पूजरे तो कैसा है बस आप सब का आशिरवाद है भाबी हमें तेरे बहुत यादा थी अर्जुन अरे तु थोड़ा रो ले तब तक हम मुझसे बात कर हते अरे अर४ हम तरी बड़े भाईया बोल रहे हैं हा भी यां कैसे है अमठीक है तो सुना तो कैसा है अर्जुन ओं थेठेग कानि के शाजर्यां आएगा अर्जुन अर्जुन तु रो क्यों रहा है बस आप सब की बहुत याद आती है हमें हमें भी तेरे बहुत याद आती अर्जुन आचा नयनाजी को फोन जी देन Already हालो बेटी अरुड को कोई थक्लीफ तो नहीं है नहीं नहीं बाभी अरुड को कोई थक्लीफ नहीं है अर्जून का त्यान रख नाँ हाँ अब बिल्कुल चुनतांस कीजें मैं हुने यहा आरे हलो हालो इस लाइच पी अभी जाना था, अर्जुन ये क्या है अर्जुन येराँजी सव्य तुम्हें मेरी आंखो में एसु अज्छे नहीं लगते वैसे ही मुझे भी तुम्हारी आंखो में ऐसु अज्छे नही लगते इन आसुहं 유 का मतलब समझते हो हम हार के नेना जी, हम हार गए, हार गए, क्यों ले गए थे मुझे अपने घर, भाईयार भाबी से ये कहने के लिए, कि अरजिन बहुत अच्छा गाता है, क्यों मेरे कहने पर मुट आकर यहां चले आए, तूटने के लिए, हारने के लिए, नेना जी, नहीं, तुम नहीं हार तुमने मुझे हरा दिया अर्जुन हरा दिया तुमने मुझे नहरा जी हम आपको नहीं हारने देंगे हम आपको कभी नहीं हारने देंगे हम आपको कभी भी नहीं हारने देंगे लो रोश्णी हो गए तुक्तुक जलो पेंडेना जल्दी कर तुक्तुक किस्पे लिख रही है सब किराय का सामान है मॉंटो के विकी भाई मैना जी मुझे तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है यह सब आप क्या कर रही हैं चौती बार बता रही हूं इसके बाद नहीं बताऊंगी हम सब ने मिलकर यह इंतिजाम किया है सिर्फ तुम्हारे लिए तुम इस पर खड़े होकर गाना गाओगे अरे बाबा लोग इकठे होंगे तुम्हारी आवाज सुनेंगे हो सकता है तुम अच्छा आप सिंगर बनके तो नहीं रहाँ जाओंगा अरे हमारे तुम्हारे सोचने से क्या होता है दोस्त वही होता है जो मन्जूर होता है समझाए कर किये जा पलकी चंता मत करें बालब है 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 यह सड़क है तुम लोगों की बाप की जागीर नहीं है यह क्या तमाशा लगा रखा है हां मैडम यह तमाशा नहीं है आज यहां रोड शो होने वाला है जिसमें हमारा दोस्त अर्जुन सिंग गाना गाएगा ताकि इसकी आवाज उन लोगों तक पहुंच जाए जो इसे बहुत बड़ा स्टार सिंगर बना दें समझिया क्या इसकता हुआ है डरगा बत आढ़ा जिसे भी साथ आप्रा सिंग करता है आए यह जो पलागार यह जो अजड़ कर दें जब कर दिल देंस है जूलो हो यो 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 Snॉ दिल गया, दिल गया, मेरा दिल गया, दिल गया, मेरा दिल गया, देखके तुमको यार आज पहली बार, लगता है हमको, हो गया है प्यार दिल गया, दिल गया, मेरा दिल गया, दिल गया, मेरा दिल गया हो दिल गया, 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 दिल गय सुरों की हवा चलती रहे मैं इसाज में ढलती रहे महाबत की धुन बजती रहे ये महफिल सदा सजती रहे मेरी धरकनों में समाए हो तुम कभी होंगे हम ना जुदा दिल गया दिल गया दिल गया दिल गया दिल गया देखे तुमको यार आज पहली बार लगता है हमको हो गया है प्यार दिल गया, मेरा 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 दिल गया कि अज़ देया, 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 कि अज़ देया I loved you, you were great, congrats, see you soon, okay, bye Okay, enjoy yourself, have a nice evening Hi girls, hi sweetie, how are you? आच्छा बॉबी, ये तु बताओ, वो कहा है जिसकी आवाज की तुम दिवानी हो गई हो? Really? Of course, really, उसकी आवाज में वो जादू है, जो किसी के भी दिल को अपने वश में कर ले Strange looking guy, कहीं यहीं तुमारा आर्जुन तो नहीं? गुज्राल साब की भी I'm sorry, इस वक्ता आप उन्स नहीं कर दो भाई साब, मैं उनका खास महमान हूँ आप बुलाए तो से उने अर्जुन नमस्कार बाबी जी आओ, आवाज की जादुकर आपके कदरदानों में आपका स्वागत है जी, शुक्रिया आओ, मैं तुम्हें अपने पापा से मिलाती हूँ चलो पापा Yes, my sweet heart पापा ये है अर्जुन नमस्कार सर ओहो, तो तुम हो अर्जुन जिसकी आवाज ने मेरी गुडिया को दिवाना कर दिया Yo, Welcome सच पूछो तुम बहुत नसीब वाले हो, अर्जुन जी तुमने वो कहानी सुनी होगी कि एक बार एक परी ने एक गरीब को छुआ और उसे राजा बना दिया और ये हमारी बेटी उसी परी का रुट है जिसे चूलेती है उसके सारे सपने पूरे हो जाते है जब ये पैदा नहीं हुई थी हमारे बास कुछ नहीं था और ये परी हमारी पेटी बन कर आई और हम राजा बन गए पापा Okay, okay, I understand अपने महमान को महमानों से मिलाओ Thank you, Papa You're welcome, sweetheart Thank you, sir You're welcome, you're welcome, very welcome, my son Have a good time, enjoy yourself Excuse me, I'm sorry, where were we? Sweetie यही है, Arjun, जिसे में तुमें मिलाना चाती थी Hi, Arjun Hi, I'm अच्छा चलो, मैं तुमें किसी और से भी मिलाना चाती थी It's a passion चलो Thank you so much Mr. Amardee यह वही है जिसके बारे में आपसे जानता हूँ Oh अच्छी तरह जानता हूँ क्यों भई लड़कियों की गोद में पाउं रखकर ही काम्याभी की सीड़ी चड़ना चाते हो यह आपने पल्ले में भी कुछ है है सिंगर बनेंगे है आपने इसे रोड़ पे गातेवे सुना था जी हाँ आपने कभी लोकल ट्रेन में सफर किया है क्या मतलब है आपका मतलब यह के लोकल ट्रेन में जो भीकारी भीक मांगने के लिए गाना गाते हैं ना उनकी आवास भी बहुत सुरीली होती है जो सीधे दिल में उतर जाती है लगता है आपने लोकल ट्रेन में बहुत सफर किया है कहीं आप उन गानेवालों में से तो नहीं वाट क्या कह रही आप सुना नहीं आपने देखे आप तमी से बात किजिए मुझे तमी सिखाएंगे आप मुझे तमी सिखाएंगे आप बहेव यरसेल प्स बॉबी गए आउट गए आउट अपने यहां से मैने कहा निकल जाए आप यहां से नाव वेरी गुद माइदियर वेल दन स्वीठार्ट वेल दन बत्तमीज के साथ लेडिज एंड जेंटलमन आज शाम की पार्टी इस नौजवान अरजुन सिंग को आप सबसे मिलाने के लिए रखी गई है अरजुन कितना अच्छा गाता है इसकी नायाव आवाज आप सब तक पहुचाने के लिए रखी गई है पिटा आप सबसी के भी जुम मुश्कराय भही तो समाने को जीत पाए Come on Sing Give a big hand ladies and gentlemen Come on ladies and gentlemen Give a big hand Come on Sing हुआ है आख है भरी भरी और तुम मुश्कुराने की बात करते हो आख है भरी भरी और तुम मुश्कुराने की बात करते हो जिन्दगी खफा खफा और तुम दिल लगाने की बात करते हो आख है भरी भरी और तुम मुश्कुराने की बात करते हो मुश्कुराने की बात करते हो मुश्कुराने की बात करते हो मेरे हालात ऐसे हैं के मैं कुछ कर नहीं सकता तडपता है ये दिल लेकिन ये आहे भर नहीं सकता जखम है हरा हरा और तुम चोट खाने की बात करते हो जिन्देगी खफा खफा और तुम दिल लगाने की बात करते हो आख है भरी भरी और तुम मुश्कुराने की बात करते हो कभी जो खाब देखा तो मिली परचाया मुझको कभी जो खाब देखा तो मिली परचाया मुझको मुझे महफिल की ख्वाइश थी मिली तनहाया मुझको हर तरफ दुआ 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 और तुम आशियाने की बात करते हो जिन्दगी हफा हफा और तुम दिल लगाने की बात करते हो आख हैं भरी भरी और तुम मुझकुराने की बात करते हो तुम यहां रहता करते हो जी अंदर चले ना आप नहीं नहीं अपनों से फॉर्मालिटीज नहीं करते फिर कभी सही सही वक्त और सही मौका देखकर लेकिन तुम कल सही वक्त पर पहुंच जाना जी बिल्कुल जरूर शौक गुद नाइट गुद नाइट बाई अरे नैना जी बॉबी जी आई थी तुम्हें छोड़ने हाँ पर आप अभी तक जाग रही है नीन नहीं आ रही थी तुम्हारे इंतजार में यही सोचकर कि पार्टी में क्या-क्या हुआ होगा बताओ ना तुमने गाना भी गाया होगा है ना गाना तो गाया नैना जी पर वहां जो हुआ वो तो मैं कभी सोच भी नहीं सकता था क्या हुआ वो मुजिक डिरेक्टर मिल गया मुझे वहां अरे वही जिसे आप मुझे मिलवाने ले गई थी फिर फिर क्या उसने मेरी इंसल्ट करनी चाहिए पर बॉबी जी से बर्दाश्ट नहीं हुआ उन्होंन कि यह मेरी मंजल कि बहुत करीब नशर आ रही है कि बॉबी जी ने मेरा हाथ अपने हाथों में थाम लिया है और सच पूछो तो कि बॉबी जैसे मेरी जिन्दगी में एक सुनहरी तक्तीर बन कर आई है और मेरी सुनहरी जिन्दगी का नया सफर कल से शुरू हो रहा है कल से हां नाजने बॉबी जी मेरे लिए क्या-क्या खाप देख रही है तुम्हें ऐसा बना दूँगी तुम्हें ऐसा सजा दूगी तुम्हें दुनिया के दिलों में बिठा दूगी और नेना जी आज मैं इतना खोशु हूँ इतना खोशु हूँ अभा पराम किजिने रजी गुटनाइट पापा पापा मैं यहां हूँ हाई पापा हाई ब्द्दू को यह समझा रहा हूं कि दोस्तों के पैर नहीं छूते उनसे गले मिलते हैं, ऐसे Good to see you young man A little whiskey? Whiskey, no whiskey Because whiskey है बहुत risky अरे बाबी इसे कुछ समझा मैं whiskey पी रहा हूँ और यह risky कह रहा है ओए तू whiskey नहीं पीता है तू star कैसे बनेगा ओए, कोई girlfriend शल्फरेंड है या वो भी खाना खाली है ए, बिल्कुल है आप नौजवान लड़के हैं मेरे दोस्त है तो हुए ना आप मेरे boyfriend पॉपीज लड़की है मेरी दोस्त है तो हुई ना मेरी girlfriend मेरे दोस्त है मेरे दोस्त है मेरे दोस्त है दोस्त है दोस्त है अब मैं तुम्हारी कदमों की आहट भी पहचाने लगी हूँ सुरी ना जी मुझे आज ज़रा देर हो गई कोई बात नहीं चलो तुम जल्दी से जाके कपड़े बदल कराओ मैं खाना लगाती हूँ भूग के मारे जान जा रही है लेके खाना तो मैंने खा लिया बॉबी जी के साथ उन्होंने तो मुझे खाना खाय बिना आने ही नहीं दिया इतना फोर्स किया उन्होंने मुझे के मैं तो इनकार करनी सका ये भी खा और जुन वो भी खा और जुन इतने प्यार से खाना खिलाया उन्होंने मुझे लेकिन मैं भी बहुचा लाग हूं नेना जी उनके इतना जिद करने के बावजूद मैंने भी सिर्व आधा पेट ही खाना खाया क्यों आधा पेट क्यों आधा पेट आपके साथ खाऊंगा ना नहीं अब मुझे भूक नहीं है भूक कैसे नहीं है नैना जी बैठिये चलिए बैठिये आज अर्जुन सिंग आपको अपने हाथों से खाना खिलाएगा और आपको को खाना पड़ेगा क्या बनाया क्या सब्जी बनाइए नैना जी वाह आप बहुत अच्छा पकाती मुझे स्टार्टिंग से मालूम था मालूम आपको प्लीज खाये ना प्लीज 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 नैना ज okay okay Setti thank you welcome sir yes Miss Bobby मुझे दरह सोच दीजिये just give me some time to think about it क्योंकि किसी भी नए सिंगर को इंट्रिड्यूस करने में, काफी रिस्क इन्वाल होता है। रिस्क? पैसे की चिंता आप मत कीजिये। जितना पैसा लगाना है, मैं लगाऊंगी। ज़रूरत से ज्यादा कॉन्फिडेंस है आपको इनकी आवाज के बारे में। देट्स वरी गुड़। लेकिन आप सिर्फ पैसा खरच कर सकती थे। किसी को केसेट्स खरीदने या इनकी आवाज सुनने के लिए, मजबूर ने कर सकती हूँ। मैं मजबूर कर सकती हूँ। आप पर्चुन की एक नहीं। तर्जनों केसेट निकालें। हां, लाखों कसेट निकाली, जब किसी के घर में टीवी ओन होगा न, तो सिरफ अर्जुन का चेहरा दिखना चाहिए, सिरफ अर्जुन की आवाज सुनाई देनी चाहिए, आप समझ रहें न, मैं आप से क्या कह रही हूँ, आप कितने ओडियो कसेट्स बनाते हैं, इतने ओड इस अपने में भी नहीं देखे होंगी, मैं यह अदियो कसेट्स पेछूँगी नहीं, पांट दूँंगी, मैं अर्जुन को लोगों के दिल में बिठाना चाहती हूँ, मिस्ष बाबी, यह बिजनेस नहीं, पागलपन है, पागलपन, यह एएएएएएएएएएएएएए crazy see miss boppy I don't want to talk to you anymore this meeting is over over this meeting is over get out get out now get out right now हाई सुनील क्या हाल है अरी ये डालिंग ये सुनील महादेवन को क्या हुआ ओ माई बेवी बताओ ना क्या हुआ पापा हम एक म्यूजिक कमपनी खोलेंगे सुनील महादेवन की म्यूजिक कमपनी से बहुत बड़ी और बहुत उची प्लीज पापा सब्सक्राइब कर दो इन्शाल्ला। इन्शाल्ला। मभार्को अरे बहुत बहुत शक्रिए आपका। इनुटॉ Western και श्र쪽 फंद्यां को चार चान शनवारे, ऑफ और यार सिध्नीप कावा। छूरीattend वाहत्ति केंथ करने वाली है ओ आई सी आप ये भी कह सकते हैं कि इनकी आवास के साथ साथ हमारी कंपनी लॉंच हो रही है पहचाना नहीं सर आपने मुझे मुझे याद नहीं हम लोग कहीं मिले हो शायद अप कुछ याद आजाए आपको मैं आपके पास एक बार काम मांगने आया था तो आपने ये नोट देकर मुझे जैसल में लॉट जाने को कहा था I am sorry बेटे आप जैसे लोग आते हैं तो हम लोग I am मगर ये नोट मेरे लिए बहुत लखी है सर ये नोट जिस दिन आपने दिया था ना सर उसी दिन संगीत की इस दुनिया से मेरा रिष्टा जोड दिया था मुझे लगा ये मेरी पहले कमाई है गुजराल साब आज इस बच्चे ने मुझे बहुत बड़ा सबक सिखा दिया है जिन्दगी में कभी किसी को अंडर एस्टिमेट नहीं करना चाहिए बिल्कुल सही कहा आपने सुदीगी साब बिल्कुल सही सर उस दिन आपने मुझे ये नोट दिया था आज मुझे आशिरवाद दीजिए कि मैं जिस मुकाम पर पहुंचना चाहता हूँ वहां पहुंच सकूँ अरे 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 बेटे आज मुझे तुम पर नाजर कल सारे जमाने को होगा वाह अरे जमाल आप जैसा आप जैसा यार मुझे चाहिए आप की मुहब्बत और प्यार मुझे चाहिए छेड की तरा दिल यूगी बेहलाओ आपके लिए की सारी जिन्दगी मैं गाओ आप का मैं आपका सितारा आप का मैं आपका सितारा आप जैसा आप जैसा यार मुझे चाहिए आपकी मुहब्बत और प्यार मुझे चाहिए आपकी मैं आपकी kilogram बाकी माम का मुझे अलाव आपके ख्याल सारे आपकी ही चाहत है मेरे सारे गीत क्या है आपकी अमान दे सीरों से बना दे हीरों आप जिसे चाहे यहां तक लाई मुझे आपकी दुआए आपने नसीब ये सवारा आपने नसीब ये सवारा आपका मैं आपका सितारा आपका मैं आपका सितारा सितारा, सितारा, सितारा सपनों की दुनिया में पल्कों के घर में रहे नागे मुझे बस आपकी नजर में मैंने बनाई जगा आपकी जिगर में मिली शोहरत मुझे आपकी शहर में आपसन कोई दिल्दारा आपसन कोई दिल्दारा आपने नसीब ये समारा आपका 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 प्यापका सितारा आप जैसा आप जैसा यार मुझे चाहिए आपकी मुहबत और प्यार मुझे चाहिए आपका आपका प्यारा है कर दो. कर दो? कर वडिए सेट लारे लारे हैं! कर दो हैं? अब कर दो हैं!!! मैं लारे हैं! लारे हैं? झाल झाल आउ अर्जुन चलो खोलो एसे कम ओन इस बंगली को देखो और मुझे बताओ कैसा है बहुत दी खुप सूरत है इत McNach ko शुरत कि इसकी खुप सूरती की तारीफ तो में लफजों में भी नहीं कर सकता यह बंगला नहीं बॉबी जी यह तो किसी राजा का महल लगता है महल इस महल के राजा तुम हो अर्जुन अर्जुन ये बंगला तुम्हारा है कमपनी की तरफ से तुम्हारे ले एक छोटा सा तौफा छोटा सा बॉबी जी मैंने सपने जरूर देखे थे पर कभी सपने में भी नहीं सोचा कि सपने एतने हसीन होगे मैं कहीं खुशी से पागल ना हो जाओ बॉबी जी तुमने तो सारी दुनिया को पागल कर दिया है अर्जुन और फिर मेरे होते हुए तुम कैसे पागल हो सकते हो अरे यह पागल हो गया अरे पागल अर्यों भागो इसे किसी ओजा के पास लेके जा और इसका पागलपन बताके इसका इलाज करवा आज तो आपके अर्जुन को वागई एक होचे की जुरूत है बहिया क्या हो अर्जुन वाट्स हैपन कुछ नहीं पागलपन का अटायक आया था चला गया क्या पागलों जैसे बाते करते हो चलो मेरे साथ कहां मैं बताती हूं चलो ना यह सबाहिए हूं प्राइफ करते है कि अर्जुन कि प्रैक नपकी आपक जह हूं तक तक प्रैकल आपक्यों आपकशनी। कौन प्रैट नेना मुट्से टाइम सबस्क्राइब कर गदर चुका अर्जुने अब काफी क्लेंदी नेम अवाज रघगाए और्छ जुका है HOW जरूर कोई बदमाश लगता है अर्जुन भया होते ना तो अभी ठीक कर देते हैं मैं अभी जा के देखती हूँ नेना अर्जुन ये कैसा मजाख है ये मजाख नहीं नेना जी मैं तो आपको एक गाड़ी दिखाने के लिए लाया हूँ अच्छा कहां से चोरी की चोरी चोरी ने की ये मुझे बॉबी जी ने गिफ्ट की है माँ तेरे पास एक नहीं अनेक कारे हो पहली कार मुबारक हो आधी अधूरी मुबारक बात बिलकुल नहीं चलेगी ये देखिए हमारे ने बंगले की चावी एकदम बहल जैसा बंगला जो मुझे कंपनी ने दिया है चलिए अब हम सब भाही रहेंगे तुक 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 अफ टो बेड देर होगी बिटा गुद नाइट अर्जून गुद नाइट नाइट डिदी ये लो नो थैंक्स समझने की कोशिश करो अर्जून नै न तुम इससे समझाओ मैं जैसल मेर से जरूर आया हूँ पर ना समझ नहीं हूँ सब समझ है मुझे क्या समझ है यही इस घर से मा की पुरानी यादे जुड़ी हुई है इस घर में मा की आतना बसी हुई है और अगर मा हमारे साथ उस मंगले में रहने नहीं जाएंगी तो कोई भी नहीं जाएगा मगर मेरी भी एक बात सुन लीजे आप इस कोई भी में मैं भी हूँ इसका क्या मतलब हुआ मतलब बिलकुल सी था और साफ मैं भी नहीं जाऊंगा तो लॉग कर दे अभी पक्का बिलकुल कॉन्फिडेंट परसेंट ओके कम्प्यूटर जी इस जवाब को लॉग करते हैं जवाब बिलकुल सही इसक्यूज मी येस आप ही नैना की मामी है जी हाँ कहिए मेरा नाम बॉबी है बॉबी कुच्राल बॉबी? ओ आई आई ये ना लेकिन अर्जुन तो घर पर नहीं है वो तो बच्चों को मैं अर्जुन से नहीं आप से मिलने आई हूँ उच्छे? जी हाँ सुना है आप लेक्चरर हैं बच्चों को पढ़ाती हैं ठीक सुना है आपने अर्जुन को ऐसा क्या पढ़ा दिया? कि वो आपका घर छोड़कर उस बंगले में शिफ्ट नहीं होना चाता जो कंपनी ने उसे अपनी हैसियत के मताबिक रहने के ले दिया है पढ़ाने का मतलब? उसका इस घर में दिल लगा हुआ है इसलिए वो यहाँ से जाना नहीं चाता इस जगे में? ऐसी जगे में तो इतने बड़े स्टार सिंगर के नौकर भी नहीं रहते होंगे जहां वो खुद रह रहा है वोट टी यो मीन? ऐसा मैं नहीं कहती वो सब लोग कहते हैं जो इतने बड़े स्टार सिंगर को मिलने यहां आते हैं और फिर पीट पीछे उसका मजाक उड़ाते हैं उन लवजों के लिए माफी चाती हूँ जो आपको अच्छे ना लगे हो आप मुझसे बहुत बड़ी है शायद मेरी मा जैसी और आप एक लेक्चरर भी है सिखाना आपका काम है तो आप अर्जुन को भी सिखाईए ना उसे ऐसा सिखाईए कि लोग उसके रहन सेहन का मजाक न उड़ाएं मैंने फैसला कर लिया है यह कैसा फैसला है मा यह जबरतस्री की रिष्टे जोड़ने की कोशिश मत करना यह फैसला मेरा है सामान उठाओ और निकलो मेरे घर से मेरे घर से लेकिन मेरा कसूर क्या है कसूर तेरा नहीं कसूर तो मेरा है जो मैंने तुर जैसे बड़ी स्टार सिंगर को इस छोटे और घट्या घर में पना दी है शायद तेरे नौकरों को भी इससे बड़िया और बड़े घर में रहने की आदत होगी किसने कहा ये? किसीने भी कहा ओगा लेकिन ये मेरे पती का घर है और ये किसी मंदर या महल से कम नहीं समझे अब उठा अपना सामान और जा उस बंगले में जो बगला तुम्हारे कमणी वालों ने दिया है बिना कसूर बिना किसी कारण क्यों ये सजा दी जा रही है मुझे तू ऐसे नहीं मानेगा समन उठाओ नहीं मैं नहीं जाओंगा भी मैं चर्म टू मुझे डिनाओ नहीं मान button दर्वाजा बंद करने से कुछ नहीं होगा मा मेरा घर तो आपके दिल में है दिल से निकाल कर दिखाओ तो जाने दिल तोर दिया अपने सुना दिल तोर दिया दिल तोर दिया हलो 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 अर्शन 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 सुचा बेठी, बहुत आतो कि सुचा सुचा हुआ हुआ अर्शन आप आप लोग यह मत सोचना कि मैं यहाँ फिर से रहने आ गया हूं मैं आपको इन्विटेशन देने आया हूं मेरे शोस की काम्याभी की खुशी में कम्प्री ने एक बहुत बड़ी पाटी रखी है वहां सब का कोई ना कोई होगा और मैं चाहता हूं कि वहां मेरे अपने भी हो आप लोग मुझसे कोई रिष्टा समझें ना समझें लेकिन मैं तो समझता हूं कि मेरा आप से बहुत खेरा रिष्टा है पहले तो दिल तोड़ती है आपने अब कम से कम दिल रखने के लिए आ जाना कान पकड़कर घर से निकाला था अब कान पकड़कर अंदर ले जा रही हूं चला कि मुझे माव करते ना बेटा मा लेकिन तुम्हारा यहां से जाना बहुत जरूरी था क्योंकि तुम्हारी जगह यहां नहीं महलों में है इनसान का रहन सहन उसकी हैसियत के मुदाबिक होना चाहिए ना इस घर में रहना ज़रूरी नहीं अरजुन इस दिल में रहना ज़रूरी है लेकिन मा और तू तो हम सब के दिलों में है ही ना लेडिज एन जेंटलमेन मैं बीजे जी म्यूजिक कंपनी की और से आप सब का स्वागत करता हूँ आज हम सब यहां किसी की कामियाबी और मकसद पूरे होने की खुशी में इकटे हुए हैं आप सब का धन्यवाद जो आपने इस फनकार की होसला अफजाई की और उसे उस उचाई तक पहुचाया कि वो सब के दिलों में समा गया वो जो सब की जुबा पर है उस सितारे उस स्टार का नाम है अर्जोन सेंग Excuse me sir, आप इतने बड़े कलाकार हैं आज घर-घर में आपके चर्चे हैं ये काम्याभी आपकी जिन्दगी में क्या मायने रखती है काम्याभी मेरी जिन्दगी का मकसद था और जब जिन्दगी में मकसद मिल जाता है तो जीने की वज़ा भी मिल जाती है One at a time please Sir, मकसद और काम्याभी पाने में काफी लोगों का हाथ होता है आपकी जिन्दगी में कौन है जिसने आपके सपने पूरे किये Hi Excuse me, वो, उन्हेंने मुझे ये रास्ता दिखाया God bless you, बहुत-बहुत मुपाराण Ajund, best of luck Thank you Have a seat, ma'am Naina जी क्यो Naina जी, हो जाए अरे हो जाए, हो जाए, सोचना क्या Come on, डीदी, please Come on, Naina Go Yeah Thank you, ma'am Hmm head Who You Hello कर दो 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 कर प्रख्रीन है जो न다ग करना समय Maxim Last इसके प्राइट अंज है प्राइब्स कि है झाल झाल सरकार जनाब मेरी जान तुम अब तक सोई क्यों नहीं मुझे नहीं नहीं आरी बाबा एक सोच है जो मुझे सोने नहीं दे रही सोच हमने हमेशा कोशिश की है कि कोई भी सोच हमारी जान तक पहुँशने के लिए सौ बार सोचे फिर कौन सी सोच है जो तुम तक पहुंच गई उस सोच का नाम नैना है पापा नैना वो अच्छी लड़की है पापा मेरी उससे कोई दुश्मनी भी नहीं है लेकिन जब भी मैं उसे अर्जुन के साथ देखती हूं न मुझे बिलकुल अच्छा नहीं लगता है मेरे दिल और दिमाग में एक तुफान सा उठने लगता है नफरत का तुफान मेरा जी करता है पापा मैं नैना का खून करतूँ खून? मेरी जाने मन मेरे सरकार इसका मतलब है कि यू आ इन लाव आ इन लाव बेटा आ यह रिघन लॉब तुम्हें अरजुन से प्यार हो गया है आ इन लाव बेटा अब डास इंटास्तिक व्हो और बीकॉल यह वोड़व गुट इवनिंग गुट इवनिंग अर्जुन भाईया अनुत तुम मा भी आई है मामा नहीं आई है मैं के लिए हूँ चला इधर आप बैठ इधर अब बोल क्या पिएगी कुछ ने पियोंगी क्योंकि बाहर मेरी सहलिया मेरा इंदजार करी है और मुझे जाना है कम आन अभी तो आई है इतनी जल्दी जाना है हाँ ममी ने ये मैसेज भेजा है कि कल शाम को तुम्हें घर आना है क्योंकि नैना दीदी को देखने लड़के वाले आ रहे हैं नैना जी को देखने क्यों अरे क्यों का मतलब क्या हुआ दिदी के शादी के लिए और ममी ने कहा है कि अगर तुम वहां रहो तो अच्छा होगा ताकि तुम लड़के को देख भी सको और उसे पसंद भी कर सको राइट ओके मैं जाती हूँ भूला नहीं ओके बाई अरे अर्जुन तुम अभी तक घर पे हो शोका टाइम हो रहा है जी क्या कोई प्रॉब्लम है क्या तो जल्दी कीजिए स्टार साहब आपके चाहने वाले आपका इंतजार कर रहे हैं क्या आपके तो जाती है एक दूजे पे मरते थे हम प्यार की बात करते थे खाबों में खोए रहते थे बाहों में सोए रहते थे हम आशिक थे दिवाने थे इस दुनिया से वेगाने थे ये उन दिनों की बात है जब हम पागल पागल फिरते थे कहते थे कुछ सुनते थे हम फूल वफा के चुनते थे कभी हसते थे कभी रोते थे हम यार जुदा जब होते थे हमें सब कुछ अच्छा लगता था अफसाना सचा लगता था ये उन दिनों की बात है जब हम पागल पागल फिरते थे तनहाई में जब मिलते थे दिल में हल चल सी होती थी हम दोनों जागते रहते थे जब सारी दुनिया सोती थी जब याद तुम्हारी आती थी चाहत के नगों में गाते थे बेचेन दिवाने धड़कं को बहलाते थे समझाते थे ये उन दिनों की बात है जब हम पागल पागल फिरते थे पिरते थे प्लीज नुट तोड़ की थे प्लीज नुट टोड़ नुट टोड़ थे थेंक्स अर्जुन तुम इस वक्त यहां पेचेनी इस बढ़ गयी मा कि हम सुपा तक का इंतिजार ना कर सके बेचेनी क्यों क्या हुआ चल अंदर आजा बैट क्या मा जब से अनु ने बताया है कि कल सुभा लड़के वाले नैना जी को देखने आ रहे हैं हमारे अंदर एक अजीब सा तुफान उठ रहा है मां हमारे अंदर जैसे एक जंग सी चल रही हो हमें समझ नहीं आता मां हमें बिल्कुल समझ नहीं आता हमें क्या हुआ है मां नैना सुना अर्जुन क्या कह रहा है क्या जवाब है तेरे पास इन बातों का क्यों हो रहा इसके साथ यह सब इतना बेचैन है कि सुबह तक इंतजार भी ना कर सकते हैं कब होता है हानू नैना को कौन सा लड़का देखने आने वाला है जोट बोला था मैंने क्योंकि जब जब भी अर्जुन बोबी की तारीफ करता था या बोबी के बार में कुछ भी कहता था तो नैना हमेश्य आपने दिल पर सब्रका पत्थर रखकर सिर्फ मुस्कुरा देती थी हर बार मैंने उसके आखों में बढ़ा मा यह अर्जुन से बहुत प्यार करती है मैंने इसके आखों में जितना प्यार देखा न उन्हीं आखों में उससे भी बड़ा एक सपना देखा कि अर्जुन के सारे सपने पूरे हो जाए इसका प्यार अर्जुन की काम्याबी में कह कि वह हमेशा खामोश रही मैंने भी अंदेरे में तीर छोड़ा निशाने पे लगा तुम तड़प उठे तुम्हारा प्यार सब के सामने आ गया नेना तुम भी खामोशी तोड़ दो अर्जुन की जिंदगी में अगर कोई दूसरी लड़की आ गई न तो पूरी जिंदगी सब कैसे कहती नेना यस ममा अनु इस राइट क्यों तुझे तेरी बेचैनी की वज़ा मालूं पड़ी है तैंक यू अनु क्या है न मा अंग्रेजी में कहते हैं क्या कहते हैं आई लाव यू ममा कि यू लव समबोड़ी सेड़ प्री इफ लवस्यू विल कम बैक ट्यू पर नैना जी हम तो आपसे दूर कभी गए ही नहीं हम तो हमेशां आपके बहुत पास और बहुत करीब थे अब देखिये ना अकसर इंसान अपने मकसद को पाने में इतना खो जाता है कि उसे यह एह सांस ही नहीं होता कि कोई उसे प्यार करता है हमें तो आज सब कुछ मिल गया जी सब कुछ तुम्हें तो प्यार का इज़ार करना भी नहीं आता वही जैसल मेर के सीधे साधे अर्जिन सेंग अगर मुझसे प्यार करते हो न तो प्यार का पहला सबक भी सिखो इस जी को हटा दो मुझे सिर्फ नैना कहकर पुकारो जी नैना नैना जी इस जी को तो आप रहने ही दीजिए इस जी में बहुत प्यार है हम तो शादी के बाद भी आपको नैना जी ही बुलाएंगे शादी जी नैना जी प्यार किया है तो शादी भी तो होगी ना आई लाब यू आजू इक दूजे पे मरते थे हम प्यार की बाते करते थे खाबों में खोई रहते थे बाहों में सोई रहते थे हम आशिक थे दिवारे थे इस दुनिया से बेगारे थे ये उन दिनों की बात है जब हम पागल पागल फिरते थे पिरते थे, पिरते थे पिरते थे इस दुनिया थे बताओ क्या देखा पापा मैंने देखा कि मेरी अर्जुन के साथ शादी हो गई संच, यह मैं तर संटास्टिक बट्व में एक सपना तिका अच्छा आपने सपना देखा क्या देखा ना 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 हमारा सपना लवजों वे बयान नहीं किया जा सकता है चलो मैं तुम्हें दिखाता हम सपना दिखाएंगे येस सब लाइब यह है हमारा सपना मेरी बेटी की शादी इस तरह इतनी धूम-धाम से होनी चाहिए कि शादी देखने वालों को ऐसा लगे कि वो खुद सपना देख रहे हो पापा आपने यह सपना कब देखा उस दिन तुमने कहा था न कि जब तुम नैना को और जुन के साथ देखती हो तु उसी दिन उसी दिन हमने तुमारी दिल की आवाज सुन ली जब अर्जुन को यह मालूम पड़ेगा तो वह खुशी से पागल हो जाएगा राइट थी पापा गूड मॉनिंग भाबी जी गूड मोनिंग आर्जुन तुम काहा हो में इतने देर से फ़ोन लगार कि हम हम आपके पास े सच कितने पास बहुत पास और बहुत खुश आज मैं बहुत बहुत खुश हुँ आर्जुन तुम भी मेरी बात सुनोगे न तो तुम भी खुशी से जूम उठोगे अच्छा अर्जुन, अर्जुन मैं शादी कर रही हूँ, शादी यह तो बहुत खुशी की बात है बाबजी, कॉंग्राचुलेशन्स, कॉंग्राचुलेशन्स, तुम्हे भी बहुत-बहुत मुबारक हो अर्जुन, ऐसे क्या देख रहे हो, आपको पता चल गया, कमाल है बाबजी, च मैं तो सोचा था कि हम बाबी जी को खुशकबरी सुनाएंगे और इन्हें चुका देंगे, पर इन्हें तो पहले सही मालूम तो हम दोनों Shad scooter कर रहे हैं यह तो माल की हो गया इन्ने तो हमयी जटका दे दिया, बउबी जी हम दोनों कर रहे हैं इनने तो हमारे दिल की बात पहले से ही पता चल जाती है यह दोस्ती है दिल की बात सुबह के आने से पहले दोस्त को पता चल जाती है इनना जी करी दोस्त की अ कर दो.. कर कर दो दोस्त कर दोस्त यह है हमारा सब्सक्राइब यह है वह है यह है य यह है यह यह है कर दोग्त शोगना आने कर दोग यह है यह है यह है यह Clifford कि व कारिग थान तेट। कि और ढיל है कि व मद्ट डाया थ söyleye वाबी जी एक बागी जी आप शॉपफ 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 आप मैं के आप जी पागर कर दिया है तेरे सिवाना कुछ दिखाइए देता है न सुनाई देता है तुन थो तेरे सपने लेकर जागती हूँ तो तेरे सबने में जीना चाहती हूँ तरी सबने बुने करते करते तुही मेरा सपन बढ गया वह? शाट आप सिर्फ मैंने ही नहीं तुम्हें लेकर मेरे पापा ने भी ना जाने हम दोनों के लिए क्या-क्या सपने देखे और तुने पलग छपकाने से भी पहले हम दोनों के सपने चूर-चूर कर दिये पॉबी जी हमारी और नैना की शादी होने वाली है जो मुझे पसंद है वो सिर्फ मेरा है जो मेरा नहीं वो किसी का नहीं किसी का नहीं कि जो मेरा टार्यों कि अयाक कि अबू़ल कि वंक पत दो कि अबस अब बससित कि अबस्हक कि यदेग्बूब framework कि रिवॉल्वर फेक्क्यों दिया पॉबी जी लीजी माटा ली हमें माटा ली हमें बॉबी जी ताकि आपके अंदर जो हाग भड़ा करिया न वो बुच सके अपके हैं को यह हैसास हो सके कि जिसे मिट्टी से उठाकर आस्मान पे पहुचाया था उसे पहर मिट्टी में मिला दिया अरे आप तो हमारी परी हैं हमने तो कभी सपने में भी नहीं सोचा था कि हमारी आखात इस परी से प्यार करने की होगी और हमने कभी अपनी आकात से बाहर छाकने की कोशिश तक नहीं कि बॉबी जी प्यार किया नहीं चाता प्यार तो हो जाता है जैसे आपको हमसे हमें नेनेजी से और नेनेजी को हमसे प्यार नहीं एक समझोता है और नहीं एक सबर्दस्ति का खेल पर हम आपको दुखी भी नहीं देख सकते बहुत हैसान है आपके अमपर बहुत हैसान यह हैसान तो हम चाहकर भी नहीं उतार सकते आपकी खुशी इसी मेहना जो आपका नहीं वो किसी का नहीं तो मार डाली हमें बाबी जी आपकी ठाप आपकी खार्चा1 प्यार किया नहीं चाहता प्यार तो हो जाता है जैसे आपको हमसे हमें नेनेजी से और नेनेजी को हमसे प्यार नहीं एक समझाता है और नहीं एक सबर्दस्ति का खेल झाल एक सम्झेले आ एक सब्सकेट टार उला तो है आमें ऐसाँ हमसे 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 लिए सबर्दस्ति का फ्यार शेर्दस्ति इसरी आपकता है जहीं एक समयर्दस्ति इस वे खोगाई एक समयर्दस्ति and the award for the best male singer goes to Arjun Singh and the award for the best male singer झालाओ झालाओ! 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 आज हम बहुत खुश हैं, बहुत. हमें इस खुशी और इस मुकाम पर पहुचाने में, बहुत से लोगों का हात है, बहुत से लोगों का प्यार है और बहुत से लोगों का आशिरवात है सबसे पहले हम शुक्रियादा करना चाहेंगे अपने भईया और भावी का जिनके आशिरवात से आज हम आप सब के दिलों में रहते हैं फिर नैना जी का जो हमारी प्रेरना है फिर मा, अन्नू और टुक टुक जो हमारी हिम्मत और होंसले का सहरा बने फिर हमारे मॉंटो भहिया, इकबाल चाचा और ए आर सिद्धी की साहब जिनने यकीन हो गया, कि हम उनके काबिल हैं और इन सब से अलग उस परी का जिसने हमें चुआ और चमतकार हो गया वो परी एक सुनहरी तक्दीर बनकर हमारी जिन्दगी में आई और हमारी जिन्दगी का रोखी बदल दिया परीजी जो लोग दिल में रहते हैं वो हमेशा जिन्दा रहते हैं और आप तो हमारे दिल में आप तो हमारे दिल में मेरे हूला आते से है कि मैं कुछ कर नहीं सकती तरपता है ये दिल लेकिन मैं आहे भर नहीं सकती जख्म है हरा हरा और तुम चोट खाने की बात करते हो जख्म है हरा हरा और तुम चोट खाने की बात करते हो जिन्दगी खफा खफा और तुम दिल लगाने की बात करते हो आँख है भरी भरी और तुम मुश्कुराने की बात करते हो जमाने में बला कैसे मुहाबत लोग करते है जमाने में बला कैसे मुहाबत लोग करते है वफा के नाम की अब तो शिकायत लोग करते है आग है बुझी बुझी और तुम लोजा लाने की बात करते हो जिन्देगी खफा खफा